दोस्तों, आजकल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर किसी भी फोटोज के साथ छेड़छाड़ करना या फिर उसे एडिट कर या आपके चेहरे को आपके फोटो से मॉप कर किसी गंदी तस्वीर पर लगाकर उसे वायरल करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं रह गई है। अगर आप एक महिला है, एक लड़की है और आपको भी ये डर सताता है कि कहीं आपके साथ इस तरह की घटना ना घट जाए, कहीं आपकी कोई फोटोज वायरल ना हो जाए या आपको कोई ब्लैकमेल कर रहा है, गलत काम के लिए आपका मिसयूज करने के लिए कोई आपको कह रहा है और ये धमकी देता है कि वो आपकी फोटोज को वायरल कर देगा, उसके पास आपकी गंदी तस्वीरें हैं, तो अब आपको परेशान होने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। देखिए, हम सभी जानते हैं कि सोशल मीडिया पर किसी भी चीज को वायरल होने में सेकंड नहीं लगते। ऐसे में सोशल मीडिया की सिक्योरिटी के लिए मेटा जिम्मेदार है, लेकिन अब मेटा ने ही वुमेन सिक्योरिटी के लिए एक नया फीचर लॉन्च किया है, जिसके जरिए अगर आपको कोई इस तरह की धमकी देता है, आपको परेशान करता है, आपके फोटोज को एडिट करके उसे अपलोड कर दिया गया है, तो आपको परेशान नहीं होना। आपको stop N C I I dot O R G जो मेंशन किया हुआ है नीचे, इस वेबसाइट पर चले जाना है, क्रिएट अ केस पर क्लिक करना है और जो भी इंफॉर्मेशन उसमें आपसे मांगी जाए उस इंफॉर्मेशन को प्रॉपर फिल करना है और आपकी जितनी भी फोटोज अगर सोशल मीडिया पर अपलोड हुई है जो गंदी है या गलत तरीके से डाली गई है, वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी। तो अब आपको किसी की बातों में आने की जरूरत नहीं है, ना ही परेशान हो। इस स्टेप को जरूर फॉलो करें और सावधान रहें, सतर्क रहें।